आज हम बनाएँगे kacche kele ke kofte, वो भी बिना लहसुन प्याज के। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले मैंने क्या किया ना, मैंने मेरे पास दो केले पड़े हुए थे तो मैंने उनको छोटा-छोटा ऐसे काट लिया और उसके बाद मैंने ना उसको कुकर में डाल दिया बॉईल करने के लिए। और अगर आप नहीं काटना चाहते तो आप डायरेक्टली केले को वैसे ही साबुत और एक आलू डाल के उसको एक या दो सीटी लगा देना तो केले बॉईल हो जाएँगे। बॉईल होने के बाद ना मैंने उसको छील लिया है और छीलने के बाद हम ना उसके ऊपर डालेंगे बेसन, थोड़ा सा हल्दी, नमक और लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हींग डाल के हम सबको एक साथ मिक्स कर लेंगे और छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। अब हम उन बॉल्स को ना मीडियम टू हाई फ्लेम में तलेंगे और तलने के बाद जब वो ब्राउन हो जाएगी ना तो हम उसको निकाल लेंगे। अब मैंने एक ग्राइंडर में दो टमाटर काट के डाल दिया, उसके साथ रोस्टेड पीनट और थोड़ा सा दालचीनी, लौंग और सूखी हुई लाल मिर्च को भी डाल के एक साथ पीस लिया, उसकी प्यूरी बना दी। अब हम जो तेल बचा हुआ था ना फ्राई करके उसी में वो, वो प्यूरी को डाल देंगे और प्यूरी डालने के बाद हम उसमें थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा नमक, हल्दी वो सब डाल के एक साथ मिक्स कर लेंगे। उसको थोड़ा सा भून लेंगे, मतलब टमाटर को अच्छे से पका लेंगे। और उसके बाद जो हमने जो बॉल्स तैयार किए ना वो उसमें डाल के उसको ढक के 10 मिनट के लिए शिमर होने के लिए छोड़ देंगे तो हमारे कोफ्ते तैयार हो जाएँगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।